Hi everyone, welcome in this chemistry class. हम पढ़ रहे थे class 9th की chemistry का first chapter matter in our surroundings. Okay, तो हमारे थ्री लेक्चर्स हो चुके हैं। आज लेक्चर नंबर फोर्थ है जिसमें हम पढ़ने वाले हैं inter conversion of statesofmatter. Statesofmatter में इंटर कन्वर्जन कैसे होता है, कैसे हमारा सॉलिड लिक्विड में चेंज होता है, लिक्विड गैस में चेंज होता है, तो उसके बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं। ऑफ statesofmatter को समझने के लिए सबसे पहले हम ये समझते हैं कि क्या मैटर अपने स्टेट को चेंज कर सकता है, can matter change its state. सबको पता है, हाँ चेंज कर सकता है। कैसे? सबने ये एग्जाम्पल देखा होगा, आइस होता है हमारा बर्फ़ का टुकड़ा होता है, ठीक है, उसको अगर हम ऐसे ही खुला रख दें फ्रिज से निकाल के क्या हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा, गल जाएगा, वो गल के पानी बन जाएगा। तो क्या हो रहा है, उसका स्टेट चेंज हो रहा है, सॉलिड से लिक्विड बन रहा है। अगर हम पानी को बॉयल कर दें तो उसमें से वेपर्स निकलते हैं, भाप निकलता है, तो वो क्या होता है, हमारा गैस होता है, ठीक है। तो वो क्या होता है, इंटर कन्वर्जन होता है स्टेट का, सॉलिड से लिक्विड बन गया, लिक्विड से गैस बन गया, उसी को हम बोलते हैं inter conversion of statesofmatter. तो मैटर अपने फिजिकल स्टेट को चेंज कर सकता है। Matter can exist in three physical state. कौन कौन से स्टेट में एग्जिस्ट करता है, solid, liquid and gas. Okay, matter can change its physical state in two ways. दो तरीके से ये क्या कर सकता है, अपने फिजिकल स्टेट को चेंज कर सकता है। कैसे कैसे चेंज कर सकता है, by changing the temperature and by changing the pressure. अगर उसके टेम्परेचर को हम चेंज कर दें तो उसका फिजिकल स्टेट चेंज हो जाएगा। जैसे हमारा सॉलिड है, आइस है, ठीक, फ्रिज में रहता है तो उसका टेम्परेचर लो होता है, उसको हम बाहर रखते हैं इन्वायरमेंट है तो उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है, तो क्या हो जाता है, वो लिक्विड में चेंज हो जाता है। तो उसमें क्या होता है, किसमें चेंज होता है, टेम्परेचर में चेंज होता है। ऐसे गैसेस होते हैं, उसको हम प्रेशर देके कंप्रेस करके उसको लिक्विड बना देते हैं, तो किसमें चेंज होता है, प्रेशर में चेंज होता है। तो दो चीज़ों में हम चेंज करके उसके फिजिकल एंड फिजिकल स्टेट को चेंज कर सकते हैं, किसमें किसमें, टेम्परेचर एंड प्रेशर। तो इसी को हम बोलते हैं inter conversion of statesofmatter, the change of state from one phase to another. एक फेज से दूसरे फेज में मैटर के स्टेट को चेंज करने को ही हम बोलते हैं inter conversion of statesofmatter. अगर सॉलिड से लिक्विड बन गया तो क्या हो गया, इंटर कन्वर्जन हो गया statesofmatter का। तो अब हम इसको आगे समझते हैं। तो inter conversion of statesofmatter में हमारा होता क्या है, बेसिकली पार्टिकल्स का जो अरेंजमेंट होता है वो चेंज हो जाता है। जैसे ये हमारे सॉलिड के अंदर जो पार्टिकल होते हैं किस तरीके से अरेंज होते हैं, बहुत ही पास पास रहते हैं, बहुत ही टाइटली क्लोजली ये पैक्ड होते हैं। जो लिक्विड के होते हैं सॉलिड के कंपेयर में थोड़े दूर दूर होते हैं, ये मूव करते हैं, इनके बीच में स्पेस ज़्यादा होता है। सॉलिड में बहुत ही कम स्पेस होता है, केवल वाइब्रेट कर सकते हैं। लिक्विड में ज़्यादा स्पेस होता है एंड गैस में बहुत ही ज़्यादा स्पेस होता है। इसके अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं एक दूसरे से बहुत ही ज़्यादा दूर दूर होते हैं। तो inter conversion of statesofmatter में हमारा क्या होता है कि ये जो पार्टिकल्स हैं, सपोज हमारा सॉलिड है, ठीक है, आइस है, तो उसको हम जब हीट देंगे, टेम्परेचर उसका इंक्रीज़ करेंगे तो वो किसमें जाएगा, लिक्विड में। कैसे जाएगा, जब उसके पार्टिकल के बीच में स्पेस ज़्यादा होगा। क्या कर, क्या होता है, पार्टिकल का जो अरेंजमेंट होता है वो चेंज हो जाता है। ऐसे था सॉलिड था तो फिर उसके पार्टिकल का अरेंजमेंट इस तरीके से हो जाएगा, पार्टिकल दूर दूर हो जाएँगे। जब पार्टिकल दूर दूर हो जाएँगे तो क्या चेंज हो जाएगा, लिक्विड, और दूर होंगे तो गैस हो जाएँगे, ठीक है। तो इसमें होता क्या है, पार्टिकल का जो अरेंजमेंट होता है वो चेंज हो जाता है।
फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पे लिया है आइस, ठीक है, ये आइस का टुकड़ा है, ठीक है, ये क्या है, सॉलिड है। सॉलिड है तो इसके जो पार्टिकल का अरेंजमेंट क्या होगा, बहुत ही नज़दीक नज़दीक होंगे, इसके बीच में स्पेस बहुत कम होगा। तो देखिए इसके पार्टिकल का अरेंजमेंट बहुत ही क्लोजली पैक्ड होती है, इसके अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं इनके बीच में इंटरमोलिकुलर फोर्स जो होता है बहुत ही स्ट्रांग होता है, ठीक है। जब हम इसको मेल्ट करते हैं, हीट देते हैं नीचे से, सपोज हम किसी बर्तन में रखें, इसको हीट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, गलने लगेगा। गलेगा तो किसमें चेंज हो जाएगा, लिक्विड में। तो इसके पार्टिकल का अरेंजमेंट क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। पार्टिकल्स बहुत ही ज़्यादा नज़दीक थे तो ये क्या हो जाएंगे, थोड़े हमारे दूर दूर हो जाएंगे, इनके बीच का स्पेस बढ़ जाएगा। इसको और ज़्यादा हम हीट कर देंगे तो क्या हो जाएंगे, इससे वेपर निकलने लगेंगे। तो वेपर को ही हम क्या बोलेंगे, गैस में वो चेंज हो जाएंगे। जब गैस में चेंज होंगे तो पार्टिकल के बीच का जो अरेंजमेंट है वो और ज़्यादा दूर दूर हो जाएगा, पार्टिकल्स एक दूसरे से बहुत ज़्यादा दूर दूर हो जाएंगे, उनकी जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो बढ़ जाएगी। काइनेटिक एनर्जी मतलब पार्टिकल कितनी तेज़ी से मूव करेंगे, तो जितने ज़्यादा दूर दूर होंगे उतनी तेज़ी से मूव करेंगे, तो इसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है, ठीक है। तो हमारा हो क्या रहा है, पार्टिकल का अरेंजमेंट चेंज हो जा रहा है जब statesofmatter चेंज हो रहा है। तो सो यहाँ पे हमने एक चार्ट बनाया जिसमें हम inter conversion of statesofmatter को एक साथ देख लेंगे, सॉलिड लिक्विड गैस को, ठीक है, और किस कौन से प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं ये भी हम समझेंगे। ओके, तो फर्स्ट हमने यहाँ पे क्या लिया है, solids, then liquids and then gases. Okay, तो अगर हमारा कोई चीज़ है सॉलिड से चेंज हो रहा है लिक्विड में, तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं फ्यूज़न या फिर बोलते हैं मेल्टिंग। जैसे हमारा आइस है, बर्फ़ का टुकड़ा है, उसको हम हीट देंगे, मेल्ट करेंगे, वो गलता है, गल गलने को हम क्या बोलते हैं, मेल्टिंग बोलते हैं। तो सॉलिड से वो किस में चेंज हो रहा है, लिक्विड में बर्फ़ था, बर्फ़ से क्या बन गया, वो पानी बन गया। तो सॉलिड से क्या बना है, लिक्विड। उस प्रोसेस को हम बोलते हैं फ्यूज़न या फिर बोलेंगे मेल्टिंग। अगर लिक्विड से चेंज हो रहा है, तीर जिधर जाएगा उसका मतलब उस स्टेट में ये चेंज हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ से लिक्विड से किधर गया, सॉलिड में, तो लिक्विड से सॉलिड में जाएगा तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं सॉलिडिफिकेशन। जैसे कोल्ड ड्रिंक्स होते हैं, हम उसको फ्रिज में रखते हैं, ज़्यादा कूल होते हैं वो तो फ्रीज हो जाता है, बर्फ़ बन जाता है, ठीक है। तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं सॉलिडिफिकेशन या फिर हम उसको बोलते हैं फ्रीजिंग, ठीक है। बहुत ज़्यादा कोल्ड होकर के वो बर्फ़ जम जाता है, उसका टेम्परेचर बहुत ही कम हो जाता है। तो लिक्विड से चेंज हो रहा है वो सॉलिड में, उसको हम बोलेंगे सॉलिडिफिकेशन या फिर क्या बोलेंगे, फ्रीजिंग बोलेंगे। नेक्स्ट हमारा क्या है, लिक्विड से किस में चेंज हो रहा है, गैस में, ठीक है। ऊपर का देखिए लिक्विड से किस में चेंज हो रहा है, गैस को, तो इसको हम बोलते हैं वेपोराइजेशन या फिर बोलते हैं बॉइलिंग। इसको कैसे समझेंगे, जैसे हमारा लिक्विड है, पानी है, उसको हम बॉयल करेंगे, ठीक है, तो उससे वेपर्स निकलते हैं। वेपर्स को ही हम क्या बोलते हैं, गैस बोलते हैं। तो उससे जो वेपर्स निकलते हैं तो लिक्विड से क्या हमारा बन रहा है, गैस। उस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, वेपोराइजेशन या फिर बोलेंगे बॉइलिंग। अगर गैस से हमारा चेंज हो रहा है लिक्विड में, ठीक है, गैस से किस में चेंज हो रहा है, लिक्विड में, तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, उस प्रोसेस को बोलते हैं कंडेंसेशन। जैसे हमारे लिक्विड पेट्रोलियम गैस है, एलपीजी गैस है, ठीक है, तो उसको क्या करते हैं हम कंप्रेस करके उसको लिक्विड में चेंज करके रखते हैं। तो गैस से किस में चेंज होता है, लिक्विड में, तो उसी प्रोसेस को हम बोलते हैं कंडेंसेशन।
नेक्स्ट हमारा क्या है, सॉलिड से अगर चेंज होगा गैस में, डायरेक्ट सॉलिड है डायरेक्ट गैस में चेंज हो गया, जैसे कैम्फर का एग्जांपल हम लेते हैं, कपूर जलाते हैं, ठीक है, बर्न करते हैं, बर्निंग ऑफ कैम्फर, तो वो लिक्विड नहीं बनता है कोई, वो सीधा गैस में चेंज हो जाता है, तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, सब्लिमेशन। सॉलिड से डायरेक्टली अगर गैस में चेंज होगा तो उस प्रोसेस को बोलेंगे सब्लिमेशन। एंड अगर कोई मैटर हमारा गैस से डायरेक्ट चेंज हो रहा है सॉलिड में तो उसको बोलेंगे हम क्या, डिपोजिशन। ओके, तो ये हमारा inter conversion of statesofmatter मैंने समझाया है। अब बारी बारी एक एक के बारे में हम पढ़ेंगे, फ्यूज़न क्या होता है, वेपराइजेशन क्या होता है, डिपोजिशन, सॉलिडिफिकेशन, कंडेंसेशन, सब्लिमेशन, सबको हम वन बाय वन डिटेल में स्टडी करेंगे। ओके, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल नेक्स्ट लेक्चर में, पढ़ेंगे हम फ्यूज़न और मेल्टिंग।